नमस्कार बच्चों, कक्षा 10 एक्सरसाइज 12.2 का आठवां प्रश्न हम करने जा रहे हैं। बच्चों, जैसा कि आप देख रहे हैं, यह प्रश्न पढ़ने में ही बहुत लंबा है, परंतु बहुत सरल है, आपने इससे घबराना नहीं है। तो बच्चों, एक बार प्रश्न हम ध्यान से पढ़ते हैं, उसके बाद हम इसे हल करेंगे। प्रश्न है, 15 मीटर भुजा वाले एक वर्ग आकार घास के मैदान के कोने पर, यह एक वर्गाकार है यानी वर्ग है, 15 मीटर इसकी भुजा है। घास के मैदान के कोने पर लगे खूंटे से एक घोड़े को 5 मीटर लंबी रस्सी से बांध दिया गया। ये खूंटा है यहाँ पर, इससे घोड़ा बंधा है। तो बच्चों, जब भी ना घोड़ा बंधा होगा एक खूंटे से तो वह गोलाकार घूमेगा, गोल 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 घूमेगा। इस मैदान के अंदर इस तरफ खूंटा है तो यह इस मैदान में इस प्रकार से एक चाप लगाकर इसी के अंदर अंदर घूम सकता है, इससे बाहर नहीं जा सकता। पांच मीटर, पांच मीटर, पांच मीटर, यह सारी जो चाप है यह इस खूंटे से पांच मीटर की दूरी पर है। ठीक है बच्चों, तो ज्ञात कीजिए मैदान के उस भाग का क्षेत्रफल जहां घोड़ा घास चर सकता है। अब कौन सा क्षेत्रफल है जहां घोड़ा घास चर सकता है? देखिए यह वाला क्षेत्रफल, यही घोड़ा घास चरेगा ना यदि इस खूंटे से बंधा है तो ऐसे, तो इसका हमने क्षेत्रफल निकालना है। तो आइए पहले यही निकालते हैं, फिर बाकी प्रश्न हम बाद में पढ़ेंगे। ठीक है, दूसरा भी चलो मैं प्रश्न आपको पढ़ के सुना देता हूं। प्रश्न है, चरे जा सकने वाले क्षेत्रफल में वृद्धि यदि घोड़े को पांच मीटर लंबी रस्सी के स्थान पर दस मीटर लंबी रस्सी से बांध दिया जाए। तो पहले पांच मीटर रस्सी है उसका क्षेत्रफल निकाल लेंगे, फिर देखेंगे दस मीटर के साथ कितना आया और वो पांच से कितना ज्यादा है, वह वृद्धि हमने बतानी है। तो आइए इस प्रश्न को एक एक करके हम हल करते हैं। आइए, यह है इसका सॉल्यूशन बच्चों। सबसे पहले देखिए, यदि ये पांच मीटर लंबी रस्सी है तो ये क्या बन गया, ये एक तरह का चतुर्थांश बन गया है जिसका हमने क्षेत्रफल निकालना है, और यह चतुर्थांश जो है यह एक त्रिज्यखंड है। तो उस भाग का क्षेत्रफल जहां घोड़ा घास चर सकता है यह किसके बराबर होगा, त्रिज्यखंड, त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल के बराबर।
और बच्चों त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल कितना होता है? Theta upon three sixty degree गुना पाई आर स्क्वायर. तो आइए वैल्यूज डाल के देखते हैं। देखिए थीटा, क्योंकि यह एक वर्ग है इसलिए यह कोण कितना होगा? 90 डिग्री का। 90 डिग्री बटा 360 डिग्री गुना पाई। बच्चों पाई की वैल्यू हमें लेनी है 3.14 गुना आर स्क्वायर। Are कितना है? 5 मीटर लंबी रस्सी है ना बच्चों, तो इसलिए आर होगा 5 गुना 5 और यह सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, सॉरी मीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो इसे हमने हल करना है बच्चों, आइए देखते हैं करके। शून्य से शून्य कट गया, नौ से कट गया छत्तीस, नौ चौके छत्तीस, ठीक है जी। और इस प्रकार से इसका जो हमारे पास उत्तर आएगा, इसे हल करके पांच पांच पच्चीस, पच्चीस को तीन पॉइंट एक चार से गुना करके फिर चार से भाग करेंगे तो हमारे पास ये आएगा सेवेंटी एट पॉइंट फाइव बटा चार मीटर स्क्वायर। और इसे भी यदि हम भाग कर लें तो इसका उत्तर आएगा उन्नीस दशमलव छह दो पांच मीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो यह पांच मीटर रस्सी के साथ, बच्चों पांच मीटर रस्सी के साथ घोड़ा कितने क्षेत्र पर घास चर सकता है, यह वह क्षेत्रफल है। ठीक है, अब हमें निकालना है यदि रस्सी दस मीटर हो जाए पांच की जगह तो कितनी वृद्धि हो जाएगी। तो हम लिखते हैं दस मीटर रस्सी के साथ घास चरने का क्षेत्रफल। वह भी बराबर होगा त्रिज्या खंड के क्षेत्रफल के बराबर, परंतु फर्क क्या आ जाएगा बच्चों? फार्मूला वही है, थीटा अपॉन 360 डिग्री गुना पाई आर स्क्वायर, लेकिन अब पाई सब कुछ बदल जाएगा। थीटा तो वही रहेगा नब्बे बटा तीन सौ साठ गुना पाई भी वही रहेगा तीन पॉइंट एक चार, परंतु आर रेडियस पहले पांच मीटर था अब दस मीटर हो गया, तो ये बन जाएगा दस गुना दस मीटर स्क्वायर। अब बच्चों ध्यान से देखिए, ये दशमलव हटा दो, इसके नीचे यह लग गया दो जीरो, क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक हैं। आइए हम इसको काट कर देखते हैं। शून्य से शून्य कट गया, नौ से कट गया छत्तीस, नौ चौके छत्तीस। अब यहां देखिए इस शून्य से यह शून्य कट गया और इस शून्य से यह शून्य भी कट गया। तो बच्चों हमारे पास बच गया है, ये भी कट गया, ये भी कट गया, यहाँ से चार बचा, यहाँ से तीन सौ चौदह, ये भी कट गया, ये भी कट गया। इसका मतलब हमारे पास बचा तीन सौ चौदह बटा चार मीटर स्क्वायर। और यदि हम इसको आगे दशमलव में निकालें और यदि हम इसको आगे दशमलव में हल करेंगे तो यह आ जाएगा अठहत्तर पॉइंट पांच मीटर स्क्वायर। इसका मतलब बच्चों क्या हो गया कि पांच मीटर रस्सी है तो क्षेत्रफल जो घोड़ा घास, जिस क्षेत्र में घोड़ा घास चढ़ सकता है वह है उन्नीस दशमलव छह दो पांच मीटर स्क्वायर। यदि रस्सी की लंबाई दस मीटर हो जाए तो उसका क्षेत्रफल है अठहत्तर पॉइंट पांच मीटर स्क्वायर। अब हमें निकालना है क्षेत्रफल में वृद्धि, तो हम यहां लिखते हैं क्षेत्रफल में वृद्धि। तो इसके लिए क्या करेंगे बेटा, बड़े वाले क्षेत्रफल में से छोटे वाला क्षेत्रफल माइनस कर देंगे। ठीक है बच्चों, बड़े वाला क्षेत्रफल है अठहत्तर पॉइंट पांच और छोटे वाला क्षेत्रफल है उन्नीस दशमलव छह दो पांच मीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, और जब हम इनको माइनस करेंगे तो देखिए यह है अठहत्तर पॉइंट पांच और यह है उन्नीस दशमलव के नीचे दशमलव छह दो पांच। इनको इस प्रकार से माइनस करना, ऊपर कुछ नहीं है तो जीरो, ये जीरो इससे एक उधार लेगा, यहां रह गया चार, ये बन गया दस, दस में से एक इधर चला गया, बाकी रह गया नौ, ये बन गया दस, दस में से पांच गए पांच, नौ में से दो गए सात, चार, ये इससे एक उधार लेकर बन जाएगा चौदह, चौदह में से छह गए आठ, यहां रह गया सात, सतारह में से नौ निकाले आठ, यहां रह गया छह, छह में से एक निकाले पांच, तो ये आ गया अट्ठावन दशमलव आठ सात पांच मीटर स्क्वायर। यह है बच्चों क्षेत्रफल में वृद्धि। ठीक है बच्चों, तो प्रश्न बड़ा सिंपल था। घोड़ा एक खूंटे से बंधा है, पहले उसकी लंबाई है पांच मीटर, तो उस हिसाब से हमने जिस जितने क्षेत्रफल को वह चर सकता था, घास चर सकता था, वह हमने निकाल दिया। यदि उसकी रस्सी पांच मीटर के बजाय दस मीटर हो जाए तो कितने क्षेत्रफल को चर सकता है, वह हमने निकाल दिया। फिर हमने देखा क्षेत्रफल की वृद्धि, तो इस क्षेत्रफल में से यह क्षेत्रफल हमने माइनस करके दिखा दिया। बच्चों, जहां से भी आपको यह प्रश्न ना समझ आया हो, आप वहीं से वीडियो पीछे ले जाकर दोबारा देखकर इस प्रश्न को अच्छे से समझ सकते हैं। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। यदि आप इस प्रश्नावली के अन्य प्रश्नों को भी समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहां पर आप अन्य प्रश्नों के वीडियोस देखकर उन्हें अच्छे से समझ सकते हैं और अपनी नोटबुक्स में लिख भी सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।